वैशाली नगर विधायक रिकेश सेन ने शनिवार को durg के पीडब्लूडी सर्किट हाउस में पीडब्लूडी और विद्युत विभाग के अधिकारियों की बैठक लेकर व्यवस्था में सुधार करने के निर्देश दिए। विधायक रिकेश सेन ने दोनों विभागों के अधिकारियों को स्पष्ट रूप से चेताया है कि उनके विधानसभा क्षेत्र अंतर्गत होने वाले सभी निर्माण कार्यों में पारदर्शिता दिखनी चाहिए। वहीं उन्होंने विद्युत विभाग के अधिकारियों से कहा कि उनके विधानसभा क्षेत्र की जनता को विद्युत संबंधी किसी प्रकार की परेशानी न हो, इसके लिए अधिकारी अपनी कार्यप्रणाली में सुधार लावें।
नहीं नहीं पीडब्ल्यूडी की बैठक नहीं थी। बिल्डिंग पीडब्ल्यूडी का सर्किट हाउस है ये रेस्ट हाउस है। आ, बैठक लिया गया है स्वास्थ्य विभाग का। और सीएमएचओ के साथ साथ सिविल सर्जन और सभी तमाम जो आ, बड़े अधिकारी हैं डॉक्टर हैं सभी पूरा स्टाफ था। इसमें एक परिचयात्मक एक बैठक थी और इसमें जब परिचयात्मक आपकी बैठक होती है तो साथ में आ, ये भी तय हो जाता है कि कुछ सुझाव कुछ पहल करने की बात होती है जिसमें कुछ सुझाव और पहल आ, स्टार्ट हुए हैं। आ, कुछ मैंने कहा है कि इस विषय पे काम करना है। जैसे प्राइवेट हॉस्पिटल है प्राइवेट हॉस्पिटल में कई सुविधाओं की कमी है कई शिकायतें आती है उसमें कई अच्छे हॉस्पिटल भी है जो काम करते हैं। तो इस विषय को देखा जाए जो लैब है वो लैब के पास अगर कोई सुविधा है जैसे कई कलेक्शन सेंटर बन गए हैं वो नॉर्म्स में नहीं है। कलेक्शन सेंटर में अगर आपका है तो उसको यहाँ से अनुमति लेना है अनुज्ञप्ति लाइसेंस लेना है गुमास्ता लाइसेंस लेना है उसको एक वॉशरूम चाहिए एक उसको बेड की सुविधा होनी चाहिए उसको जो है एसी लगा होना चाहिए। ऐसी सारी सुविधाओं के साथ काम करना है जो लोग नहीं है उसको तत्काल प्रभाव से उसको बंद करना है तो कल वो प्रक्रिया चलेगी। आयुष्मान कार्ड का इलाज कई जगह नहीं हो रहा है उसे देखना है। बीएमसी हॉस्पिटल में आयुष्मान कार्ड बंद था मैंने तत्काल कहा है पहल करने को कल सुबह से आयुष्मान कार्ड चालू हो जाएगा सेंट्रल से अनुमति लेनी पड़ती है वो काम हो जाएगा। दो मेडिकल कॉलेज है उनकी कार्यशैली क्या है वो किस प्रकार से जनता की सेवा कर रहे हैं किस प्रकार से परेशानियां हो रही है उस विषय पे मैंने वो करने को कहा है। कल सुबह स्वास्थ्य विभाग जिला चिकित्सालय की टीम वैशाली नगर विधानसभा में ताबड़तोड़ कार्रवाई होते देखेगा उनके खिलाफ जो अनलीगल काम कर रहे हैं। कई ऐसे होटल और ढाबा जिनका किचन जो है किचन जो है गंदगी से भरा हुआ है वो सारे पे कार्रवाई होगी। ऐसे बहुत सारे विषयों पे चर्चा हुई है। मुझे ऐसा लगता है कि हमारा स्वास्थ्य विभाग का अमला सही दिशा और सकारात्मक दिशा की ओर बढ़ेगा। सरकार बदल गई है, इसका एहसास उन अवैध काम करने वालों को कल होगा। नहीं, उनके साथ अन्याय हुआ है और इसकी पूरी जानकारी मैं संबंधित पीडब्ल्यूडी के एग्जीक्यूटिव इंजीनियर से लूँगा और उनको न्याय दिलाने का काम होगा।